नमस्कार, वंदे मातरम। दोस्तों, स्वागत है आप सबका SainikPathshala में। आज का जो वीडियो है दोस्तों, वो OROP का एरियर से जुड़ा हुआ है, जैसे आप बोर्ड पर देख पा रहे हैं। लेकिन इससे पहले कि OROP के एरियर के सब्जेक्ट के ऊपर आगे बढ़े, मैं आप सबको एक अच्छी जानकारी देना चाहता हूं। दोस्तों, आज मेरे हाथ में एक लेटर है। ये लेटर जो PCDA ने मुझे भेजा है। PCDA ने ये लेटर मेरे सीपी ग्राम्स के एक ग्रीवेंस के जवाब के तौर पर भेजा है और मैंने एक मांग की थी जो पूर्व सैनिकों के भलाई के लिए, सभी पूर्व सैनिकों की भलाई के लिए एक मांग की थी। sparsh में एक फैसिलिटी को ऐड कराने के लिए मैंने अपनी मांग रखी थी और उस मांग को PCDA ने एक्सेप्ट कर लिया है। दोस्तों, अब क्या है ये मांग और किस तरीके से PCDA ने एक्सेप्ट कर लिया, इसको मैं आगे आपको लेटर भी दिखाऊंगा और आपको पहले समझा देता हूं कि मेरी मांग क्या थी। दोस्तों, आप सब जैसे बोर्ड पर देख पा रहे हैं, PCDA ने SainikPathshala को कहा thank you, मान ली sparsh से जुड़ी एक मांग। अब दोस्तों आपको बता देता हूं कि जब भी हम पेंशन आउट होते हैं, जो भी पेंशनर, आप चाहे कभी के भी पेंशन आउट हुए पेंशनर हो, लेकिन आपका पीएओआर से भी कुछ ऐसे ड्यूज रहते हैं जो बाद में रिलीज होते रहते हैं। कभी-कभी ऐसा भी देखा गया है 15-20 साल पहले का भी ड्यू आपका पीएओआर से रिलीज होता है। इसमें कई सारी चीजें होती हैं, जैसे आपका पुराना कुछ छूट गया था जो बाद में एडजस्ट हुआ, ऐसी चीजें जो है ड्यू जो है पीएओआर से रिलीज होती है। तो जैसे पीएओआर से जो सर्विंग सोल्जर्स हैं उनके लिए पे स्लिप निकलता है, सर्विंग वालों का पे स्लिप निकलता है, और जो रिटायर्ड होते हैं जब भी उनका कोई भी ड्यू रिलीज होता है उनके लिए भी पे स्लिप निकलता है। मैं पेंशन स्लिप की बात नहीं कर रहा हूं जो PCDA हमें sparsh के जरिए या एसबीआई हमें जो है उनका पेंशन सेवा ऐप के जरिए देता है, वो अलग चीज है। मैं पे स्लिप की बात कर रहा हूं। हाँ, हमारा पेंशन आ जाने के बाद भी कई सालों तक हमारा पे स्लिप जनरेट होता है। जब भी हमारा कोई ड्यू रिलीज होता है तभी हमारा पे स्लिप जनरेट होता है। तो वो पे स्लिप किसी भी पेंशनर को कभी मिलता ही नहीं है। ये जानकारी भी नहीं है शायद आप सबको कि आपका पे स्लिप पीएओआर से भी रिलीज होता है। तो ये जानकारी आपको होना जरूरी है। और इसी पे स्लिप को sparsh के अंदर जो है डालने की मैंने मांग की थी, यानी कि sparsh तो पीएओआर से जुड़ा हुआ है, तो अगर पीएओआर में आपका पे स्लिप, हमारा पे स्लिप जनरेट होता है, चाहे हर महीने ना हो, जिस भी महीने आपका ड्यू रिलीज हुआ है, चाहे साल में चाहे छह महीने में एक बार अगर कोई छोटा मोटा अमाउंट भी अगर रिलीज होता है, तो वहां पर बकायदा लिखा हुआ पे स्लिप जनरेट होता है कि आपका किस वजह से वो दिया गया और क्या अमाउंट है। तो वो पे स्लिप का जो है, आ, डाउनलोड करने का जो ऑप्शन sparsh में होना चाहिए, ये मांग मैंने की थी। अब मैं आपको लेटर दिखाता हूं जो PCDA की तरफ से मुझे भेजा गया है।
दोस्तों, ये वो लेटर है जो PCDA ने मेरे नाम पे भेजा है। ये देखिए, मेरे शिकायत के ऊपर जवाब देते हुए भेजा है। जैसे आप हेडिंग देख पा रहे हैं, suggestions for improvement in sparsh, यानी कि sparsh के ऊपर जो इंप्रूवमेंट किया जाना है उसके ऊपर जो मैंने सजेशन दिया था उसका जवाब है ये।
ये पहले सबसे पहले तो मुझे ये thank you बोला गया है। First of all thank you for appreciating to Sparsh. आगे दोस्तों ये लिखा हुआ है incorporation of module regarding downloading facility of post retirement pay slip generated through Dolphin in Sparsh system has been forwarded to concern team for their consideration and necessary action as suggested by you. यानी कि जैसे आपने सजेस्ट किया था उस फैसिलिटी को ऐड कराने के लिए स्पर्श में, जो कि डॉल्फिन यानी कि पीओआर में जो सॉफ्टवेयर चलता है उसका नाम है डॉल्फिन। डॉल्फिन से जो पे स्लिप पेंशनर का जनरेट होता है उसको स्पर्श में ऐड कराने के लिए, स्पर्श में डाउनलोड का सिस्टम जो है इंप्लीमेंट कराने के लिए जो स्पर्श का टेक्निकल टीम है उनको आपके द्वारा दिया गया प्रपोजल भेज दिया गया है। ये बड़ी बात है दोस्तों, क्योंकि लगभग सभी पेंशनर्स को कभी ना कभी ये मॉड्यूल जो है काम आएगा और जब भी उनका पे स्लिप पीएओआर के जरिए जनरेट होगा वो पे स्लिप वो देख पाएंगे।
अब चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, OROP के एरियर के संदर्भ में आपको जानकारी देता हूं। दोस्तों OROP का एरियर आपको मिला क्या, मिला या नहीं मिला? आगे जो मैं PCDA का लेटर दिखा करके आपको बताने जा रहा हूं वो काफी गंभीर बात है, क्योंकि अभी तक अगर आपको नहीं मिला तो आपको भी जागना पड़ेगा। आप अगर सोए रहेंगे तो हो सकता है आपका बन भी रहा है, आपको ना मिले। चलिए, चाहे आप फैमिली पेंशनर हैं, चाहे आप 70 साल से ज्यादा उम्र के हैं, चाहे सेकंड इंस्टॉलमेंट का इंतजार कर रहे हैं, सभी के लिए लागू है ये जानकारी, क्योंकि आपका एरियर आपको सही सही मिले इसका चेक, इसकी जानकारी आपको ही रखना पड़ेगा और आपको अगर नहीं मिलता है तो आप ही को कार्रवाई करना है, तभी जाकर के आपको मिलेगा। चलिए दोस्तों, OROP भुगतान के लिए PCDA का सीपीपीसी के मैनेजर को बाय नेम लेटर, जी हां, आपको मैं लेटर भी दिखाऊंगा जो PCDA ने सीपीपीसी के मैनेजर को बाय नेम, बकायदा मैनेजर का नाम डाल के लेटर लिखा है, वो लेटर भी दिखाऊंगा और आगे बताऊंगा कि उसमें कैसे, अ, PCDA ने बोला कि पेंशनर को OROP का एरियर का भुगतान कीजिए। अब दोस्तों, जिन पेंशनर की मैं बात कर रहा था उन पेंशनर की जो ओल्ड पेंशन थी यानी कि पुरानी पेंशन थी वो थी तेईस हजार चार सौ तीस रुपए और जो नई पेंशन OROP 2 के तहत हुई है वो हुई है छब्बीस हजार एक सौ उनतालीस रुपए और हर महीने की बढ़ोतरी थी दो हजार सात सौ नौ रुपए और कुल पेंशन अभी तक उनको नहीं मिला है। उनको एरियर का पहला इंस्टॉलमेंट छोड़िए, कुछ भी नहीं मिला है, कोई बढ़ोतरी नहीं मिली है। आप सोच के देखिए, जिनकी हर महीने की बढ़ोतरी दो हजार सात सौ नौ रुपए है OROP में, और उनका अगर अभी तक का मैं जुलाई 2023 तक का अगर एरियर का कैलकुलेशन करूं तो एक लाख अड़सठ हजार पांच सौ रुपए बन रहा है, लेकिन फिर भी उनको कुछ भी नहीं मिला। और तो और वो स्पेशल फैमिली पेंशनर हैं, स्पेशल फैमिली पेंशनर, कोई भी फैमिली पेंशनर को तो 30 अप्रैल 2023 तक ही भुगतान हो जाना चाहिए था, लेकिन उनको अभी तक नहीं मिला है। तो उन्होंने मेरे साथ संपर्क किया था, मैंने जब उनको बोला कि इस तरीके से आप ये चीजें लिख करके ग्रीवेंस डालिए, तो जब उन्होंने ग्रीवेंस डाला, जुलाई महीने में ही उन्होंने ग्रीवेंस डाला था, तो PCDA ने सीपीपीसी को बाई नेम मैनेजर के नाम का जो है लेटर निकाला है और उस लेटर में लिखा है कि OROP का एरियर का भुगतान कीजिए, जो सर्कुलर में जिस तरीके से हमने टेबल्स दिए हैं उस टेबल के हिसाब से कीजिए। तो उनको फर्स्ट इंस्टॉलमेंट भी नहीं मिला, उनको सेकंड इंस्टॉलमेंट छोड़ दीजिए, उनको तो सारे के सारे जो है एक लाख अड़सठ हजार पांच सौ रुपए एक ही मुश्त में, एक ही इंस्टॉलमेंट में मिलना चाहिए, लेकिन उनको कुछ भी नहीं मिला। तो उन, वो जागे और उनका लेटर इशू हो गया। अभी कम से कम उनको OROP का एरियर मिलने की आस जगी। चलिए मैं आपको लेटर दिखाता हूं जो PCDA ने सीपीपीसी को लिखा है, उसको देख लेते हैं।
अब दोस्तों सबसे पहले हम समझते हैं पेंशनर ने सीपी ग्राम्स में ग्रीवेंस क्या डाला था। जैसे आप देख पा रहे हैं ये 2 जुलाई को पेंशनर ने ग्रीवेंस डाला था, जिसमें पेंशनर ने ये बोला था कि मेरा पुराना पेंशन जो है तेईस हजार चार सौ तीस रुपए है और जो नया पेंशन OROP टू के हिसाब से वो है छब्बीस हजार एक सौ उनतालीस, जो OROP टू के टेबल के हिसाब से है। तो उनका लगभग एरियर वो एक लाख पचास हजार बन रहा है, लेकिन हालांकि उससे भी ज्यादा बन रहा है एरियर अगर जुलाई 2023 तक की हम बात करें तो। जब इन्होंने ये ग्रीवेंस डाला तो PCDA की तरफ से जो बैंक मैनेजर के बकायदा नाम के साथ, जो सीपीपीसी के असिस्टेंट मैनेजर है उनका नाम के साथ जो लेटर भेजा गया वो मैं आपको दिखाता हूं। अब ये जो लेटर आप देख पा रहे हैं दोस्तों, जो PCDA ने बकायदा जो असिस्टेंट जनरल मैनेजर है सीपीपीसी के, उनके नाम का लेटर भेजा है, ये देखिए, और उस लेटर में पेंशनर का OROP टू का जिक्र किया है। आगे दोस्तों जो लेटर में जो बातें बताई गई है उसमें क्लियरली ये बात बताई गई है, जैसे आप देख पा रहे हैं कि OROP टू का एरियर बन रहा है 666 सर्कुलर और सर्कुलर नंबर 668 के हिसाब से जो उनको भुगतान करना था एक किस्त में वो भुगतान नहीं हुआ है, तो आप जल्द से जल्द भुगतान कर दीजिए, ऐसा इस लेटर में लिखा हुआ है। तो पेंशनर जब अपनी तरफ से कोई कार्रवाई करते हैं तब जा करके ये चीजें होती हैं दोस्तों। आप पेंशनर को अप्रैल 2023 में ही ये भुगतान हो जाना था, लेकिन उनको नहीं मिला उस समय तक, और जब बाद में उन्होंने सीपी ग्राम से ग्रीवेंस डाला तो अभी PCDA ने लेटर निकाल दिया असिस्टेंट जनरल मैनेजर के नाम का, जिसमें उनको एरियर का भुगतान करने के लिए आदेश दिया गया है।
तो दोस्तों आप सबने देखा कि आपको जागना पड़ेगा, और ये जागने का सिलसिला सिर्फ उनके लिए नहीं है जिनको बिल्कुल नहीं मिला है, जिनको फर्स्ट इंस्टॉलमेंट मिला है उनको भी हो सकता है सेकंड इंस्टॉलमेंट में प्रॉब्लम आए। कैसे? क्योंकि कई सारे पेंशनर्स हैं जो सीपीपीसी से जिन्होंने फर्स्ट इंस्टॉलमेंट लिया है उसके बाद उनका माइग्रेशन sparsh में हुआ है, तो हो सकता है वैसे पेंशनर्स के केस में आपका OROP का सेकंड इंस्टॉलमेंट मिलने में कोई प्रॉब्लम हो, कोई दिक्कत हो। अमूमन तो नहीं होना चाहिए, लेकिन किसी किसी पेंशनर्स के केस में ऐसा हो सकता है, तो आपको जागना पड़ेगा। आपको अगर देरी होती है OROP का सेकंड इंस्टॉलमेंट मिलने में भी, और इस तरीके से अगर बिल्कुल भी आपको ना मिला हो तो आपको जागना पड़ेगा, आपको सीपी ग्राम्स में ग्रीवेंस डालना पड़ेगा या किसी तरीके से PCDA को संपर्क करना पड़ेगा, ताकि आपको जो आपका ड्यू है, आपको जो आपका OROP का एरियर है, चाहे पूरा एरियर हो चाहे सेकंड इंस्टॉलमेंट हो, आपको समय से मिल जाए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इन्हीं दो जानकारियों को लेकर आया था। आगे और कोई जानकारी दायक आपसे सरोकार रखने वाला विषय लेकर मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।